जी हाँ, आप देख रहे हो rohilogy और ये सितंबर मंथ का agriculture current affairs है which is useful for various examinations, जहाँ पे भी agriculture के क्वेश्चंस आते हैं उसके लिए agriculture current affairs इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। This is brief introduction about me. आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, मेरा आईडी है रोहित कुमार बी ए के नाम से। अगर आपको मेरी किसी भी वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप rohilogy को ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम पे। अगर आप चाहें तो अपने अपडेट्स के लिए मुझे फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं answer of the previous week की। प्रीवियस वीक में मैंने पूछा था कि किंग ऑफ वीड्स कौन है, मतलब खरपतवारों का राजा कौन है, तो वो उसका सही आंसर है कांग्रेस ग्रास। और इसके लिए सबसे पहले फर्स्ट मोड में आंसर किया था मुथु पांडियान ने, उसके बाद लोकेश मीना ने, फिर अखिलेश यादव ने और फिर सूरज गोस्वामी और फाइनली कर्मशील कुमार ने। तो बहुत शानदार रहा आंसर रहा इन लोगों का। उसके बाद चलिए आगे बात करते हैं। देखिए रिसेंटली क्या हुआ है कि फॉरेस्ट एक्ट 1927, जो फॉरेस्ट एक्ट 1927 है उसको अमेंड किया गया। अब फॉरेस्ट एक्ट के तहत बहुत सारे फॉरेस्ट प्लांट्स आते हैं, उसमें बैम्बू भी है। तो बैम्बू अगर फॉरेस्ट एक्ट के तहत आता है तो मतलब ये प्लांट है। अगर ये प्लांट या ट्रीज़ में आता है, ट्रीज़ है, अगर ये ट्रीज़ में आता है तो आप इसका कटिंग बिना किसी के इजाज़त के नहीं कर सकते हैं। तो इसके कॉमर्शियल कल्टीवेशन और बिजनेस में बढ़ावा के लिए, इसके प्रोडक्ट्स को बिजनेस में बढ़ावा के लिए फॉरेस्ट एक्ट 1927 को अमेंड करके बैम्बू को ट्रीज़ के क्लासिफिकेशन से या ट्रीज़ के कैटेगरी से इसे हटा दिया गया है। तो आपको ये बताना है कि किस ईयर में अमेंडमेंट हुआ है, ये इंपॉर्टेंट है। तो ये अमेंडमेंट किया गया है 2017 में, 2017, 2017 में इसमें अमेंडमेंट, अमेंडमेंट करके बैम्बू को ट्री के कैटेगरी से हटा दिया गया था। ये इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैंने इस क्वेश्चन को रखा है। और फिर क्या हुआ कि फाइनली बैम्बू के प्रोडक्शन और उसके मार्केटिंग के लिए नेशनल बैम्बू मिशन भी लॉन्च किया गया था, जिसको रिकंस्ट्रक्ट किया गया है 18-19 में। उसके बाद इसका हॉलिस्टिक डेवलपमेंट के लिए देखिए बैम्बू मिशन जो है, नेशनल बैम्बू मिशन जो है, उसके लिए एक लोगो भी लॉन्च किया गया है। तो ये भी इम्पॉर्टेंट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। साउथ इंडियाज फर्स्ट, देखिए साउथ इंडिया का फर्स्ट, ये नहीं कि इंडिया का फर्स्ट, साउथ इंडिया का फर्स्ट एंड कंट्री सेकंड, मतलब कंट्री का फर्स्ट ट्रेन कोई चल चुका है। Kisan rail, Kisan rail between dash and New Delhi, मतलब कहाँ से न्यू दिल्ली तक का फ्लैग ऑफ किया गया है, मतलब स्टार्ट कर दिया गया। एक पहला ट्रेन चला था, आपको याद होगा, पहला ट्रेन था आ, किसान रेल। उसके बाद दूसरा ट्रेन चलाया गया। ये दूसरा ट्रेन कहाँ से न्यू दिल्ली तक है? तो ये है अनंतापुर से न्यू दिल्ली तक। ये दूसरा ट्रेन है, साउथ इंडिया का पहला ट्रेन है। पहला ट्रेन चला था दिवाली, दिवाली महाराष्ट्र से दानापुर बिहार तक किसान रेल। ये इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना चाहिए। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, cabinet approves minimum support prices for rabi crops for marketing season 21-22। देखिए मैंने पहले भी बताया कि msp जब मैं डिस्कस कर रहा था उस समय भी मैंने बताया कि जब भी कोई क्रॉपिंग सीजन स्टार्ट होने वाला होता है, अगर रबी स्टार्ट होने वाला है तो स्टार्ट होने से पहले ही उसकी msp तय कर दी जाती है कि इस msp पे आपका रबी का क्रॉप खरीदाएगा। अगर क्रॉ-, अ, kharif सीजन स्टार्ट हो रहा है तो kharif के लिए भी msp सबसे पहले डिसाइड कर दिया जाता है, उसके बाद फिर क्रॉप का प्रोडक्शन होता है। तो, अ, 21-22 का जो रबी सीजन आने वाला है अभी अक्टूबर नवंबर, मतलब इस मंथ से जो स्टार्ट होगा, उसके लिए msp का डिसीजन आ चुका है। तो आपको बताना ये है कि msp फॉर वीट कितना रखा गया है इस बार। आप ये जानिए पिछले बार से पचास रुपया ज़्यादा है, पिछले बार से पचास रुपया ज़्यादा है। तो पिछले बार कितना था, ये पिछले बार का आपको याद होना चाहिए। तो पिछले बार 1925 था, तो इस बार कितना होगा, 1975, उन्नीस सौ पचहत्तर रुपया इस बार msp है गेहूं का। बाकी का भी msp हम लोग देखें और सारे msp को याद रखने की आवश्यकता है अगर आप इस ईयर किसी भी एग्जाम को देने जा रहे हैं तो। वीट के लिए देखिए उन्नीस सौ पचहत्तर रुपया रखा गया है, बार्ली के लिए पंद्रह सौ पच्चीस, उन्नीस सौ पच्चीस था, सॉरी पिछले बार उन्नीस सौ पच्चीस था, इस बार उन्नीस सौ पचहत्तर रुपया का रखा गया। ये पिछले बार का है और ये इस बार का है, कंपैरिजन है। उसके बाद देखिए कितना इंक्रीमेंट किया गया है, फिफ्टी रुपीज़। बार्ली के लिए पंद्रह सौ पच्चीस था, सोलह सौ रुपया कर दिया गया है, इसमें पचहत्तर रुपया का इजाफा हुआ है। ग्राम जो चना है अड़तालीस सौ पचहत्तर रुपया था, इसको इक्यावन सौ रुपया कर दिया गया है, इसमें दो सौ पच्चीस रुपया का इजाफा हुआ है। उसके बाद लेंटिल मसूर अड़तालीस सौ रुपया था और इसको किया गया है इक्यावन सौ रुपया। मतलब चना और मसूर का रेट जो है इस बार बराबर है msp में। ये भी कभी पूछा जा सकता है कि किस किस क्रॉप का msp सेम है इस बार, तो ग्राम और लेंटिल मसूर के लिए बराबर है, मगर सबसे ज़्यादा इंक्रीमेंट जो हुआ msp में वो तीन सौ रुपया हुआ है इसी में, लेंटिल में ही। उसके बाद रैपसीड मस्टर्ड पहले चौवालीस सौ पच्चीस था, अभी छियालीस सौ पचास हुआ है, मतलब दो सौ पच्चीस रुपये का इजाफा हुआ है। दो सौ पच्चीस इसमें हुआ है, दो सौ पच्चीस फिर चना में हुआ है। उसके बाद सैफ्लावर, सैफ्लावर एक ऑयल सीड क्रॉप है। उसके बाद इसमें जो इंक्रीमेंट हुआ है तिरपन सौ सत्ताईस रुपया कर दिया गया है और इसमें एक सौ बारह रुपया का इंक्रीमेंट हुआ है। तो ये मेन क्रॉप्स है जो आपको याद रखना चाहिए। ये स्पेशल इन्फॉर्मेशन है पीआईबी का, जिन्होंने <clears throat> ये पब्लिश किया था।
चलिए अब अगला देखते हैं। रिसेंटली क्या हुआ है कि आईसीआर ने एक कृतज्ञ मैराथन लॉन्च किया है, ये इंपॉर्टेंट है। तो इसके बारे में देखते हैं ये क्या किया गया है कि agriculture टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो भी प्रमोशन करना है, मतलब promotion, innovation, farm mechanisation and special emphasis on women friendly equipments, मतलब वीमेंस भी सारे इम्प्लीमेंट्स जितने भी फार्म इम्प्लीमेंट्स बनाए जाते हैं उसको चला सके। तो इसको प्रमोट करने के लिए, इसके प्रमोशन के लिए ये मैराथन चलाया गया है और हर एक agriculture यूनिवर्सिटी को इससे जोड़ा गया है। इस मैराथन में सब पार्टिसिपेट कर सकते हैं और अपना टेक्नोलॉजी बता सकते हैं। तो इस तरह का हैकाथॉन शुरू किया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तमिलनाडु में क्या हुआ कि हाल फिलहाल में 1.2 लाख हेक्टेयर्स बहुत इंपॉर्टेंट रखता है, तो ये प्रोटेक्ट किया गया है फार्म आर्मी वॉर्म से, सॉरी फॉल आर्मी वॉर्म से। फॉल आर्मी वॉर्म किस क्रॉप में लगता है ये जानना जरूरी है। तो आइए उसी से रिलेटेड क्वेश्चन देखते हैं। Fall army worm major pest किसका है? देखिए और भी क्रॉप्स में लगते हैं, मगर सबसे मेजर पेस्ट किसका है, किस क्रॉप को सबसे ज़्यादा हार्म करता है? ये जो आपको फिगर दिख रहा है ये है फॉल आर्मी वर्म, बहुत खतरनाक है, क्रॉप को ऑलमोस्ट डैमेज कर देता है। इसका साइंटिफिक नेम स्पोडोप्टेरा फ्रूजिपेर्डा, ये है इसका साइंटिफिक नेम। उसके बाद आपको ये बताना है कि किस क्रॉप में सबसे ज़्यादा ये लगता है। देखिए मेज को सबसे ज़्यादा हार्म पहुंचाता है, बहुत ज़्यादा हार्म पहुंचाता है। और आप कमेंट सेक्शन में ये बताएं कि मेज़ का हाईएस्ट प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन सा है, मेज़ का हाईएस्ट प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन सा है, सबसे ज़्यादा किस स्टेट में मेज़ होता है। उसके बाद अगला न्यूज़ देखते हैं। देखिए हाल फिलहाल में क्या हुआ है कि हमारे agriculture मिनिस्टर ने जो ASSAM का कैंपस है गौमुख, IARI ASSAM की बात हो रही है, IARI ASSAM जो ASSAM में खुल रहा है उसका जो कैंपस है गोगामुख में, गोगामुख में उसकी शुरुआत कर दी गई है। अब इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने चाहिए। देखिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या है कि IARI ASSAM का नेम जो है पंडित दीनदयाल उपाध्याय के नाम से रखा गया है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि IARI, IARI Hazaribagh में जो खुल रहा है बरही में, जो गौरिया कर्मा में उसका कॉलेज है, तो ये IARI का यहाँ का जो बिल्डिंग है, जो एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग है, उसका भी नाम पंडित दीनदयाल उपाध्याय के नाम से ही है। तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि कैबिनेट में इसके अप्रूव कब किया गया था, मई सेवनटीन टू थाउजेंड सेवनटीन में। उसके बाद सैंक्शन हुआ था, फाउंडेशन स्टोन रखा गया था कब, 26 मई 2017 में। ये क्वेश्चन थोड़ा सा, ये डेट जो है थोड़ा सा याद रखने की ज़रूरत है। तो ये था important points related to IARI ASSAM। अब चलिए बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द वीक की।
तो इस वीक का सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ये है, या जो आपको आंसर करना है कि मार्केटिंग सीजन 2021 के लिए, मार्केटिंग सीजन 2021 के लिए, देखिए इस बार जो लॉन्च हुआ खरीफ, खरीफ के लिए जो msp लॉन्च हुआ या msp अप्रूव हुआ, उसको मार्केटिंग सीजन 2021 कहेंगे। अगली बार जो आएगा खरीफ सीजन वो 21 टू 22 होगा, तो ये इंपॉर्टेंट है। तो इस बार पैडी के लिए msp कितना था और किस msp पे प्रोक्योरमेंट की जा रही है, ये आपको बताना है कमेंट सेक्शन में, तो जल्दी से इसका आंसर करें। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए PMKSY प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना जो आज से पाँच साल पहले लॉन्च की गई थी, per drop more crop, state with highest area. देखिए आपको ये बताना है कि इस स्कीम के तहत पूरे पाँच साल में जो पंद्रह से बीस तक ये स्कीम चला, 2015 से 20 तक ये स्कीम चला, पूरे पाँच साल में सबसे ज़्यादा एरिया जो कवर है किसी स्टेट का वो किस स्टेट में है, सबसे ज़्यादा एरिया किसने कवर की है अंडर प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। कर्नाटका है, आंध्र प्रदेश है, गुजरात है, तमिलनाडु है। ये आपको बताना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। माइक्रो इरिगेशन की अगर बात करें तो सबसे ज़्यादा फोकस करती है ये माइक्रो इरिगेशन पे, that is drip and sprinkler. तो कर्नाटका ऐसा स्टेट जो है जिसमें सबसे ज़्यादा एरिया कवर किया है माइक्रो इरिगेशन के अंदर। उसके बाद सेकेंड रैंक पे है आंध्र प्रदेश, थर्ड रैंक पे है गुजरात और फोर्थ रैंक पे है तमिलनाडु। इसीलिए मैंने इसको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में भी अरेंज करके रखा है ताकि आपको चारों पता रहे। डेटा पॉइंट में देखेंगे कि कौन सा स्टेट सबसे ज़्यादा एरिया कवर किया है। देखिए फर्स्ट रैंक पे प्लेस जो है ये डेटा है 2015 से 20 के लिए, पाँच साल में पीएम किसाई सॉरी प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के तहत किस स्टेट ने माइक्रो इरिगेशन के तहत ज़्यादा एरिया कवर किया है। तो कर्नाटका है 8.16 लाख हेक्टेयर, उसके बाद है आंध्र प्रदेश 7.17 लाख हेक्टेयर एंड गुजरात 7 लाख हेक्टेयर्स और फोर्थ पोजीशन पे है तमिलनाडु। पूरे इंडिया में अगर आप बात करें तो ये सबसे इंपॉर्टेंट डेटा है। पूरे इंडिया की अगर बात की जाए 43.7 lakh hectares of lands were brought under micro irrigation in last five years. ये इंपॉर्टेंट डेटा है और आपको याद ही रखना चाहिए। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप rohilogy को टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लें, वहाँ पे मैं वीडियो की पीडीएफ डाल दूँगा और नहीं तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए अगला न्यूज़ देखते हैं। देखिए कुछ साल पहले मतलब 2002 में union ministry of agriculture and farmers welfare plus NABARD ने मिलकर एक स्कीम लॉन्च किया था agri clinics agri business centre बनाने के लिए, और जो जितने भी एग्रीकल्चर ग्रेजुएट्स हैं उसको ट्रेनिंग देने के लिए, ट्रेन या इनेबल करने के लिए to open their own agri clinic and agri business centre, जिसमें नए वेंचर्स शुरू हुए थे, बहुत सारे वेंचर शुरू किए गए थे, जिसमें तमिलनाडु जो है वो थर्ड रैंक पे है। ये आपको याद रखना है, थर्ड रैंक पे है उसका, ये, ये तमिलनाडु का डाटा है। तो ये शुरू किया गया था उसके बाद सबसे फर्स्ट रैंक पे अगर बात करें तो ये है यूपी। यूपी में सबसे ज़्यादा अच्छा काम हुआ है इस पर। उसके बाद काम हुआ है महाराष्ट्र पे, महाराष्ट्र ने इस पर अच्छा काम किया है। तो ये इंपॉर्टेंट डाटा था और आपको याद रखना चाहिए। तो ये था मंथ ऑफ सितंबर का most important agriculture current affairs. मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। और घर पे रहें, सेफ रहें, और किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो जी जान से करें, तब तक जब तक सफलता नहीं मिल जाती है। थैंक्स फॉर टुडे, मिलते हैं फिर किसी अगले वीडियो में। Bye bye.